नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की दिकसेफ टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, दिकसेफ टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और दिकसेफ टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स ह सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे की दिकसेफ टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, दिकसेफ एक ब्रैंड नेम है, दिकसेफ टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, दिकसेफ टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन दाइकलोफनेक 50 mg और सेरेसियो पेप्टिडेस 10 mg होता है। दिक सेफ टाबलेट का उप्योग शरीर में दर्थ होने पर और सूजन को कम करने के लिए दिक सेफ टाबलेट का उप्योग किया जाता है। यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़ा से सूजन आ गई है, तो दिक सेफ टाबलेट दर्थ के साथ सूजन को भी कम करती है। दिक सेफ टैबलेट का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, शरीर की हड्डियों वर शरीर के जोरों में दर्ध होने पर, सिरदर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर में दर्ध होने पर, कान में दर्ध होने पर और गले में दर्ध होने पर आधी कं इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान भी दर्द से राहत पाने के लिए डिक सेफ टैबलेट का उपयोग किया जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में दिक सेफ टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा दोज में डिक सेफ टैबलेट को लेने से किड्नी वर damnage हो सकती हैं। और शरीर में खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक यानि लगातार कई महिनों या कई सालों तक दिक सेफ टैबलेट का सेवन करने की वजह से पेट में bleeding होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लक्वा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। अब हम discuss करेंगे कि Dick Safe Tablet को कैसे लेना recommended होता है। Dick Safe Tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को Dr. Dicks Safe Tablet को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं. कुछ व्यक्तियों को Dr. केवल दर्ध होने पर ही Dicks Safe Tablet को लेने की सलाह देते हैं. डिक सेफ टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको डिक सेफ टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि डिक सेफ टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किड्नी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर डिक सेफ टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सला के बिना दिक सेफ टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डिक सेफ टैबलेट को डॉक्तर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डिक सेफ टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। अप्रेग्ण